हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कंप्यूटर बेस्ड ऐसे Top 100 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के बारे में, जो कि आपको किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं में बहुत ही ज़्यादा हेल्प देने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही खास होगा, वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा लास्ट तक देखिएगा। हम आशा करते हैं कि हमारा यह वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। नमस्कार दोस्तों, मैं अभय पांडे CCI Education Nagra के इस डिजिटल क्लास में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में कुल 100 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, जो कि कंप्यूटर बेस्ड किसी भी प्रतियोगी परीक्षा में ट्रिपल सी या ओ लेवल की परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। दोस्तों यह वीडियो आपके लिए वास्तव में सक्सेस का गुरु मंत्र होने वाला है, जिसमें कि आप अपनी परीक्षा में बहुत ही अच्छे मार्क्स के साथ पास होने वाले हैं। और अगर आप ट्रिपल सी की अक्टूबर, नवंबर या आगे की परीक्षाएं देने वाले हैं तो आपके लिए तो यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। हम ऐसा इसलिए क्यों कह रहे हैं क्योंकि ये सभी के सभी प्रश्न जो है वो ओ लेवल और ट्रिपल सी की अगस्त और सितंबर में होने वाली परीक्षा के अंतर्गत पूछा गया है। तो वीडियो बहुत ही खास होगा, आप कॉपी और पेन लेकर के बैठिएगा ताकि इस वीडियो पे जो भी प्रश्न आए और उनमें हम जो भी डिस्कस करें वो भी आप अपने नोटबुक पर आसानी के साथ लिख सकें, क्योंकि इस वीडियो के अंत तक आपको 500 से भी ज़्यादा प्रश्न तैयार करने की जिम्मेदारी हम ले करके इस वीडियो को शुरू कर रहे हैं। तो चलिए चलते हैं अपने सबसे पहले प्रश्न की तरफ और देखते हैं सबसे पहला प्रश्न कौन सा है। तो यहाँ पर जो सबसे पहला प्रश्न है दोस्तों, जो पहला प्रश्न हमारा है वो है MMID का पूरा नाम क्या है। जी हाँ दोस्तों, MMID का पूरा नाम पूछा गया है। ऑप्शन है मोबाइल मनी आइडेंटिफिकेशन या mobile money identifier, mobile money information या फिर नॉन ऑफ these. तो दोस्तों यहाँ पर जो सबसे पहले प्रश्न का राइट आंसर होगा वो हो जाएगा option B, mobile money identifier. जी हाँ दोस्तों, मोबाइल मनी आइडेंटिफायर जो है यहाँ पर बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर अक्सर करके मोबाइल से रिलेटेड भी आपको कंप्यूटर के अलग-अलग परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं और MMID का तो बहुत बार पूरा नाम पूछा गया है, जिसका पूरा नाम मोबाइल मनी आइडेंटिफायर है। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों जो हमारा दूसरा प्रश्न है वह भी बहुत ही खास है, यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम से रिलेटेड। जी हाँ दोस्तों, यूनिक्स जो है वह एक प्रकार का CUI operating system है और प्रश्न पूछा गया है यूनिक्स OS में किसी फाइल का प्रिंट प्राप्त करने के लिए किस कमांड का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए है MV command, CP command, IPR command या फिर PT command. तो दोस्तों आपको बताना है कि फाइल को प्रिंट करने के लिए यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में कौन सा कमांड यूज किया जाता है। तो दोस्तों इस पर राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन सी आईपीआर कमांड। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आईपीआर कमांड जो है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यूनिक्स के बारे में हम आपको कुछ बता दें तो यूनिक्स जो है एक प्रकार का सीयूआई ऑपरेटिंग सिस्टम है, यानी कि character user interface operating system है, जो कि कमांड बेस्ड वर्क करता है। जबकि माइक्रोसॉफ्ट कंपनी द्वारा बनाया गया डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम भी कमांड बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है, जो कि आजकल विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत भी आपको देखने को मिल जाता है। अब चलते हैं हम अपने थर्ड क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों बहुत ही खास प्रश्न है और यह तो अभी-अभी जो सितंबर महीने में परीक्षा हुई है उसमें यह पूछा गया था, एनपीसीआई की शुरुआत कब हुई थी। जी हाँ दोस्तों, एनपीसीआई का पूरा नाम हम आपको बता दें, National Payment Corporation of India है और इसकी शुरुआत पूछी गई है कब हुई है। दोस्तों ऑप्शन है 2004, 2005, 2006 या फिर 2010। तो आपको बता दें यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 2006। जी हाँ दोस्तों, एनपीसीआई की शुरुआत हुई है 2006 में और यह एनपीसीआई जो है पूरे भारत में जितने भी इंटरनेट बेस्ड बैंकिंग के ट्रांजैक्शन होते हैं इन सभी का लेखा जोखा और देखभाल करने का काम करता है। एक बार फिर इसका पूरा नाम आपको बता दें, National Payment Corporation of India. तो यह भी बहुत बार पूछा जाता है, आप इसे भी लिख लीजिएगा और याद करिएगा। दोस्तों अगर यह पूरा वीडियो आप ध्यान से देखते हैं तो ट्रिपल सी तो आप बिल्कुल 100% गारंटी है कि बहुत ही अच्छे ग्रेड के साथ पास हो जाएंगे। इसके अलावा ओ लेवल या किसी भी तरह की प्रतियोगी परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको बहुत ही अच्छे से अपना पूरा का पूरा पेपर तैयार हो जाएगा और कंप्यूटर में तो आप बहुत ही अच्छा स्कोर करेंगे। अब चलिए हम लोग अपने चलते हैं चौथे प्रश्न की तरफ। दोस्तों यहाँ पर एक फार्मूला दिया गया है, फार्मूला इक्वल 25 स्लैश ब्रैकेट में 32 माइनस सिक्सटीन इंटू टू ब्रैकेट क्लोज का मान क्या होगा। दोस्तों यहाँ पर इसका मान पूछा गया है कि अगर हम इसे कैल्क या किसी भी स्प्रेडशीट एप्लीकेशन प्रोग्राम के अंतर्गत इनपुट करते हैं तो आपको क्या ऑप्शन यानी कि रिजल्ट शो होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन में चार ऑप्शन दिए गए हैं, 25 नोटा एक एरर है और नीचे जीरो आपको लिखा हुआ मिल गया है। तो दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप यह फार्मूला अपने किसी भी स्प्रेडशीट एप्लीकेशन में इनपुट करते हैं तो आपको वहां पर एक एरर मिलेगा जो कि ऑप्शन सी का होगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर ऑप्शन सी जो है बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। यहाँ पर आपको हैज डिवाइडेशन का एरर जो है वो देखने को अपने कैल्क या फिर स्प्रेडशीट एप्लीकेशन में मिल जाएगा। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों हमारा जो अगला प्रश्न है वो है लिब्रे ऑफिस राइटर में रूलर की सहायता से हम क्या-क्या कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, रूलर की यहाँ पर बात की गई है और उसकी सहायता से आप क्या-क्या कर सकते हैं। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, Tab settings, indent settings, page margin या ऑल ऑफ एबव। तो दोस्तों आपको बता दें कि यह प्रश्न जो है बहुत ही खास होगा, बिल्कुल घबराइएगा नहीं, इस पे हम सभी ऑप्शंस में डिस्कस करेंगे। दोस्तों सबसे पहले तो आपको बता दें कि लिब्रे ऑफिस राइटर जो है एक तरह का वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम है जो कि बिल्कुल आपको निःशुल्क इंटरनेट पर मिल जाता है और इसमें दो तरह के आपको रूलर देखने को मिलते हैं, एक को बोलते हैं हॉरिजॉन्टल रूलर और दूसरे का नाम है वर्टिकल रूलर। और हॉरिजॉन्टल रूलर की सहायता से आप टैब की सेटिंग कर सकते हैं, इंडेंट की सेटिंग कर सकते हैं, पेज मार्जिन की सेटिंग कर सकते हैं, यानी आप सभी काम कर सकते हैं। तो राइट आंसर इस प्रश्न का तो यहां पर होने वाला है ऑल ऑफ the above. अब हम लोग इन तीनों ऑप्शंस को समझते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि टैब जो सेटिंग होती है, यहां पर आप टैब बटन की जो कीबोर्ड में आपको कैप्स लॉक के ठीक ऊपर देखने को मिलता है, वहां से आप इसकी सेटिंग कर सकते हैं। और अक्सर करके पूछा जाता है टैब की डिफॉल्ट स्पेसिंग कितनी होती है, तो दोस्तों 0.5 होता है, तो ऐसे आप याद रखिएगा। इसके अलावा इंडेंट की बात करें तो पेज पर जो इंडेंट होता है वह यहाँ पर हॉरिजॉन्टल रूलर पर दिखाई देता है और इंडेंट की संख्या थ्री यानी कि तीन होती है। एक को बोलते हैं लेफ्ट इंडेंट, एक को बोलते हैं राइट इंडेंट और एक का नाम है फर्स्ट लाइन इंडेंट। दोस्तों आपको बता दें यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि ये लेफ्ट इंडेंट है, यहाँ पर ये लेफ्ट इंडेंट है और ये फर्स्ट लाइन इंडेंट है और यहाँ पर ये राइट इंडेंट आपको देखने को मिल रहा है। दोस्तों जब हम फर्स्ट लाइन इंडेंट और लेफ्ट इंडेंट को एक साथ मिला देते हैं, यानी कि दोनों एक पास होते हैं, तो वहां पर आपको हैगिंग इंडेंट के नाम से वह जाना जाता है। जबकि पेज मार्जिन की बात करें तो किसी भी वर्ड प्रोग्राम के अंतर्गत आपको पेज मार्जिन चार प्रकार के मिलते हैं। दोस्तों आप यहां पर भी देख पा रहे होंगे, यहां पर लेफ्ट है, लेफ्ट मार्जिन है, यहां पे राइट मार्जिन है और यहाँ पर टॉप मार्जिन और यहाँ पर बॉटम मार्जिन। दोस्तों ये लेफ्ट मार्जिन है और ये है राइट मार्जिन। इसके अलावा टॉप और बॉटम मार्जिन आपको चार प्रकार के पेज मार्जिन भी मिल जाते हैं। तो ये सारी की सारी सेटिंग आप हॉरिजॉन्टल रूलर से कर सकते हैं। अब चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है वह भी बहुत खास है। डाटा इंक्रिप्शन स्टैंडर्ड किसके द्वारा डिजाइन किया गया था? दोस्तों चार ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं, एचपी, सोनी, इंटेल या फिर आईबीएम। तो दोस्तों आपको बता दें कि क्वेश्चन सिक्स का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आईबीएम। अब आईबीएम की हम थोड़ा सा बात करें तो आईबीएम जो है यह एक प्रकार का इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, इसका सबसे पहले तो पूरा नाम जो है वो है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, और कंप्यूटर के क्षेत्र में यह बहुत ही बड़ी कंपनी है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पुरानी और सबसे बड़ी कंपनी जो है वो आईबीएम है, जिसका पूरा नाम इंटरनेशनल बिजनेस मशीन है। और इसके अलावा एचपी की अगर बात करें तो इसका पूरा नाम हैवलेट पैकर्ड है और एचपी के यही दोनों लोगों ने स्थापना की थी और इनके नाम का सबसे पहला कैरेक्टर ही इस कंपनी का नाम रखा गया। जबकि अगर हम बात करें इंटेल कंपनी की तो इंटेल कंपनी पूरी दुनिया भर में कंप्यूटर के प्रोसेसर बनाने के लिए जानी जाती है और एच इंटेल का जो सबसे पहला प्रोसेसर मार्केट में लॉन्च हुआ था वो था 4004, और यह भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो इंटेल कंपनी द्वारा आपको प्रोसेसर देखने को मिल जाते हैं, जबकि आईबीएम कंपनी जो है वह कंप्यूटर के क्षेत्र में सबसे पुरानी कंपनी मानी जाती है और इसका जो सबसे फेमस अक्सर करके प्रश्न पूछे जाते हैं 1404 यानी कि 1404 जो आईबीएम का एक कंप्यूटर मॉडल था वह भी मेन फ्रेम के कैटेगरी में आता है। तो यह भी प्रश्न बहुत बार रिपीट किया जा चुका है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन के तरफ। दोस्तों यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर सेवन है वो लिनक्स से रिलेटेड है। लिनक्स में एम ए एन किस उद्देश्य के लिए कमांड है? जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन में दिया हुआ है manual page, search all files, list all files या डिलीट ऑल फाइल्स। तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर जो होगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए मैनुअल पेज। जी हाँ दोस्तों, एम ए एन कमांड का यूज आप लिनक्स के अंतर्गत पेज को मैनुअली रूप में करके देखने के लिए करते हैं। दोस्तों लिनक्स जो है यह एक प्रकार का जीयूआई ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसे 1991 के अंतर्गत लिनक्स टारवाल्ड्स द्वारा बनाया गया था। और सबसे खास बात आपको बता दें कि लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में दो तरह का आपको जीयूआई इंटरफेस देखने को मिलता है, जिसे कि केडीई और जीनोम के नाम से जाना जाता है। दोस्तों एक बार केडीई का पूरा नाम भी पूछा गया है और वह उसका पूरा नाम है के डेस्कटॉप एनवायरनमेंट। जी हाँ दोस्तों, के डेस्कटॉप एनवायरनमेंट ये केडीई का पूरा नाम है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पर है, कोल्ड बूटिंग क्या होता है? दोस्तों ऑप्शन है restart computer, start computer, shut down computer या नॉन ऑफ these. तो दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी स्टार्ट कंप्यूटर। जी हाँ दोस्तों, स्टार्ट कंप्यूटर को ही हम लोग कोल्ड बूटिंग कहते हैं। कंप्यूटर की भाषा में इसे कोल्ड बूटिंग कहा जाता है, जबकि रीस्टार्ट कंप्यूटर को वार्म बूटिंग कहा जाता है। बूटिंग की अगर बात करें तो कंप्यूटर को स्टार्ट करने की प्रक्रिया बूटिंग कहलाती है, जो कि दो प्रकार का होता है, एक होता है कोल्ड बूटिंग और एक होता है वार्म बूटिंग। कोल्ड बूटिंग के अंतर्गत हम कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं, जबकि वार्म बूटिंग के अंतर्गत कंप्यूटर को रीस्टार्ट किया जाता है। रीस्टार्ट को रीसेट, वार्म बूटिंग के नाम से भी जाना जाता है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर बॉस का पूरा नाम पूछा गया। जी हाँ दोस्तों, बी ओ डबल एस का पूरा नाम क्या है? यहाँ पर देखिए ऑप्शन में दिया हुआ है बोल्ड ओपेरा सिस्टम सॉल्यूशंस या Bharat operating system solution, Bharat online system solution या नॉन ऑफ these. तो दोस्तों आपको बता दें कि बी ओ डबल एस का पूरा नाम है भारत ऑपरेटिंग सिस्टम सॉल्यूशन। तो यहाँ पर ऑप्शन बी जो है वह बिल्कुल ही राइट आंसर होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है आपको बी ओ एस एस का पूरा नाम पता हो चुका होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पर है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में कमेंट ऑप्शन निम्न में से किस मेन्यू के अंतर्गत पाया जाता है? जी हाँ दोस्तों, लिब्रे ऑफिस कैल्क की बात की जा रही है कि कमेंट आपको किस मेन्यू के अंतर्गत मिलता है। तो यहाँ पर ऑप्शन है insert menu, view menu, format menu या फिर डाटा मेन्यू।
तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इंसर्ट मेन्यू। दोस्तों कुछ खास बात हम आपको यहाँ पर बता दें कि जब भी किसी भी एप्लीकेशन के अंतर्गत, चाहे वो राइटर हो, कैल्क हो या फिर इम्प्रेस हो, कुछ भी जोड़ने की बात आए, जैसे कमेंट जोड़ना हो, फोटो जोड़ना हो, मीडिया जोड़ना हो, तो वहाँ पर हमेशा आप इंसर्ट मेन्यू को क्लिक कर सकते हैं। मैक्सिमम केस में इंसर्ट मेन्यू के अंतर्गत ही कुछ भी ऐड करने की बात होती है। अगर आपको बिल्कुल उसका आंसर नहीं पता है तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इंसर्ट पे उस टाइम टिक कर दीजिएगा। जबकि व्यू मेन्यू जो होता है वो प्रदर्शन से रिलेटेड, यानी कि अगर आपको रूलर स्ट्रोक शो या हाइड करना हो, आपको इसके अलावा कोई भी ऑप्शन या मेन्यू या टूल्स को शो अथवा हाइड करना हो, तो आप उस समय अगर आप बिल्कुल राइट आंसर नहीं जानते हैं तो व्यू मेन्यू पे टिक कर दीजिएगा, क्योंकि व्यू मेन्यू के अंतर्गत अलग-अलग ऑप्शंस को शो और हाइड करने की सुविधा मिलती है। जबकि फॉर्मेट मेन्यू जो है वो फॉर्मेटिंग यानी कि बदलाव करने से रिलेटेड होता है, जैसे कि आपको फॉन्ट चेंज करना हो, कलर चेंज करना हो, बैकग्राउंड चेंज करना हो या किसी भी तरह की पेज की फॉर्मेटिंग को चेंज करना हो तो आपको फॉर्मेट मेन्यू यूज करना होता है। ये चाहे कैल्क, राइटर या इम्प्रेस कोई भी आप एप्लीकेशन यूज कर रहे हो, वहां पर इन तीनों मेन्यू को आप ऐसे आसानी से समझ सकते हैं। तो क्वेश्चन 10 का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा इंसर्ट मेन्यू। एक और खास बात आपको बता दें कि किसी भी मेन्यू का शॉर्टकट हमेशा अल्ट के साथ होता है। जी हाँ दोस्तों, अल्ट के साथ आप किसी भी मेन्यू के शॉर्टकट को यूज करते हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 11 जो है वो बहुत ही खास है। इंटरनेट पर उपलब्ध सॉफ्टवेयर बग की फ्री मरम्मत करना क्या कहलाता है? जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 11 जो दिया गया है इसका ऑप्शन दिया हुआ है वर्जन, एड ऑन्स, पैच या फिर ट्यूटोरियल। तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर इसका हो जाएगा पैच। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इंटरनेट पर उपलब्ध जो भी सॉफ्टवेयर हैं उनके बग को अगर आप फ्री में मरम्मत करना चाहते हैं यानी सही करना चाहते हैं तो उसके लिए आप पैच का वर्क करेंगे, यानी आप पैच करेंगे। वर्जन्स को हम हिंदी में संस्करण कहते हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 12। दोस्तों यहाँ पर जो 12वें नंबर का प्रश्न है वो है, निम्नलिखित में से डाटा संचारित करने के लिए आईएसपी द्वारा किस वायर का उपयोग किया जाता है? दोस्तों सबसे पहले तो आईएसपी का आपको पूरा नाम बता दें, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। जितने भी टेलीकॉम कंपनियां हैं जैसे वोडाफोन, आइडिया, बीएसएनएल, एयरटेल, जियो, ये सभी आईएसपी की कैटेगरी में आते हैं। और आपको एक और खास बात बता दें कि वोडाफोन और आइडिया मिलकर के अब वीआई हो चुके हैं। तो यहाँ पर पूछा गया है कि किस वायर का ये सभी आईएसपी कंपनियां यूज करती हैं, तो ऑप्शन में दिया हुआ है यहाँ पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स या फिर यहाँ पर satellite broadband, ultra high frequency रेडिएशंस या फिर कॉपर वायर का। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी कॉपर वायर। जी हाँ दोस्तों, जितने भी आईएसपी कंपनियां होती हैं वो डाटा ट्रांसमिशन के लिए कॉपर वायर का यूज़ करती हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, निम्नलिखित में से थ्री डी का मतलब कौन सा है? जी हाँ दोस्तों, थ्री डी यानी कि थ्री डायमेंशन, जिसे हम हिंदी में त्रिआयाम कहते हैं, और थ्री डी का मतलब पूछा गया है। तो पहला ऑप्शन यहाँ पर है हाइट, दूसरा है मूवी, तीसरा है साइज या चौथा है कंप्यूटर ग्राफिक्स। तो दोस्तों आपको बता दें कि थ्री डी का मतलब यहाँ पर साइज से है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको जो भी ऑब्जेक्ट या जो भी टेक्स्ट वगैरह हम लिखते हैं या जो फिगर होते हैं, जब अगर थ्री डी में होते हैं तो उसकी साइज के अंतर्गत आपको उसकी हाइट, उसकी विड्थ, ये सारी बातें जो है आपको देखने को मिलती है। यानी कि लंबाई, चौड़ाई और मोटाई, ये तीनों चीज़ें आपको थ्री डी के अंतर्गत देखने को मिल जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 14 है, लिब्रे ऑफिस राइटर में टेबल इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या है? जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर टेबल इंसर्ट करने की बात हो रही है और मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि अल्ट जो होता है ये मेन्यू के साथ यूज किया जाता है। तो दोस्तों चौदहवें नंबर का जो प्रश्न होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा कंट्रोल एफ ट्वेल्व। जी हाँ दोस्तों, कंट्रोल के साथ जब हम एफ ट्वेल्व करते हैं तो हम आसानी के साथ राइटर में टेबल इंसर्ट करने का काम कर सकते हैं। एक खास बात आपको बता दें कि राइटर में जब हम टेबल इंसर्ट करने जाते हैं तो डिफ़ॉल्ट में हमें दो रो और दो कॉलम्स देखने को मिलते हैं। तो यह भी याद रखिएगा, कई बार पूछा जाता है कि इंसर्ट टेबल करते समय डिफ़ॉल्ट में रो कॉलम की संख्या कितनी होती है, तो आपको भूलना नहीं है, दो रो और दो कॉलम होते हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 15 है, पेमेंट ऐप पेटीएम ने इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म के माध्यम से कौन सा उत्पाद लॉन्च किया है? दोस्तों सोना, चांदी, पीतल या प्लेटिनम। तो दोस्तों ये नाम रखा गया है और यहाँ पर पेटीएम ने जो इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म है ये कौन सा नया एक ऑफर लॉन्च किया है जो कि आपको पेटीएम में देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको बता दें कि क्वेश्चन नंबर 15 का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा सिल्वर। दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 15 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सिल्वर। यह जो है यानी कि चांदी जो है बिल्कुल ही राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। पेटीएम की बात करें तो पेटीएम जो है एक प्रकार का मोबाइल वॉलेट जैसा है जिसपे कि आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करने का काम कर सकते हैं और ये बहुत ही अच्छी सुविधा क्यूआर कोड के थ्रू भी ट्रांजैक्शन करने की सुविधा देता है, जबकि आप यहाँ पर चाहें तो आसानी के साथ एक बैंक से दूसरे बैंक में भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है कैश मेमोरी किसके मध्य कार्य करती है? जी हाँ दोस्तों, कैश मेमोरी की बात हो रही है कि किसके मध्य कार्य करता है, सीपीयू एंड हार्ड डिस्क के, सीपीयू एंड रैम के, रैम एंड रोम के या ऑल ऑफ these. तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सीपीयू एंड रैम के। सबसे पहले तो इनका हम लोग पूरा नाम जान लेते हैं। सीपीयू का पूरा नाम है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, और रैम का पूरा नाम है रैंडम एक्सेस मेमोरी। और इन्हीं दोनों के बीच में कैश मेमोरी वर्क करता है जो कि रैम के एस रैम का पार्ट माना जाता है। हार्ड डिस्क जो है यह कंप्यूटर की सेकेंडरी मेमोरी के अंतर्गत आता है, जबकि रैम और रोम ये दोनों ही कंप्यूटर के प्राइमरी मेमोरी हैं। और सीपीयू को कंप्यूटर का माइंड भी कहा जाता है। रोम की आपको एक खास बात बता दें कि कंप्यूटर को बूट कराने में रीड ओनली मेमोरी यानी कि रोम मेमोरी जो है वह सहायक होती है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर मैसेंजर की बात हो रही है, मैसेंजर किससे संबंधित है? यहाँ पर इंटरनल मैसेजिंग से संबंधित है या सोशल नेटवर्किंग से या इंस्टेंट मैसेजिंग से या नॉन ऑफ these. तो दोस्तों थोड़ा हड़बड़ा करके आप आंसर कभी भी मत टिक करिएगा, आप चारों के चारों प्रश्नों को पढ़ने के बाद ही टिक करिएगा। तो यहाँ पर जो मैसेंजर जो है वो है इंस्टेंट मैसेजिंग से संबंधित। दोस्तों इंस्टेंट मैसेजिंग का मतलब है जो तुरंत आपको मैसेज रिप्लाई करने की सुविधा दे, उसे हम इंस्टेंट मैसेजिंग कहते हैं। और मैसेंजर जो है इंस्टेंट मैसेजिंग से संबंधित है। वैसे तो हम बात करें तो मैसेंजर फेसबुक का ही एक प्रोडक्ट है और इंस्टेंट मैसेजिंग के अंतर्गत जो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है उसका नाम है व्हाट्सअप। व्हाट्सअप की बात करें तो इसे 2009 में बनाया गया है जॉन कूम के द्वारा और यह जो है इंस्टेंट मैसेजिंग में पूरी दुनिया भर में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर अगला जो प्रश्न है वो है निम्नलिखित में से क्रिप्टो करेंसी कहाँ पर स्टोर किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, क्रिप्टो करेंसी की बात हो रही है कि इसे कहाँ पर स्टोर किया जाता है, बैंक अकाउंट में, ई वॉलेट में, क्रिप्टो वॉलेट में या एट होम घर पर। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा क्रिप्टो वॉलेट में। जी हाँ दोस्तों, क्रिप्टो वॉलेट के अंतर्गत आप क्रिप्टो करेंसी को रखते हैं और यह जो है आपको बिटकॉइन के रूप में मिल जाता है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों हमारा जो अगला प्रश्न है वो है इंक्रिप्शन टेक्नोलॉजी नेटवर्क डैश को बेहतर बनाती है, यानी कि खाली जगह में आपको इन चारों ऑप्शनों में से किसी एक को फिट करना है और आपको अपना सेंटेंस कंप्लीट करना है। तो दोस्तों आपको बता दें कि इंक्रिप्शन टेक्नोलॉजी नेटवर्क को सिक्योरिटी यानी कि सुरक्षा के लिए बेहतर बनाती है। जी हाँ दोस्तों, ये जितने भी इनक्रिप्टेड टेक्स्ट होते हैं वो सब सिक्योरिटी से रिलेटेड हैं। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर 19 है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सिक्योरिटी। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 20 दिया हुआ है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में सेल की चौड़ाई कम करने की शॉर्टकट की क्या है। जी हाँ दोस्तों, सेल की अगर चौड़ाई को हम कम करना चाहते हैं तो कौन सा शॉर्टकट बटन प्रेस करेंगे? कंट्रोल के साथ लेफ्ट एरो या अल्ट के साथ लेफ्ट एरो, शिफ्ट के साथ लेफ्ट एरो या कंट्रोल के साथ राइट एरो। तो आपको बता दें कि यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी अल्ट के साथ लेफ्ट एरो। जी हाँ दोस्तों, अल्ट बटन के साथ अगर आप लेफ्ट एरो यूज करेंगे तो कैल्क के अंतर्गत सेल की चौड़ाई को आप आसानी के साथ कम कर सकते हैं। सेल की अगर बात करें तो रो एंड कॉलम का जो इंटरसेक्शन होता है, यानी कि रो और कॉलम के मिलने से जो बॉक्स बन के क्रिएट होता है उसी को सेल कहा जाता है। और किसी भी स्प्रेडशीट एप्लीकेशन में डेटा की एंट्री सेल के अंतर्गत ही की जाती है। सेल में जाने के लिए हम F2 shortcut की का यूज कर सकते हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों, बैंक को इंटरनेट से कब जोड़ा गया था? यह प्रश्न बहुत ही खास है। बैंकों को इंटरनेट से सबसे पहले कब जोड़ा गया था? ऑप्शन में देखिए दिया हुआ है 1990, 1994, 1996 या फिर 2000। तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन 21 का राइट आंसर हो जाएगा 1996। जी हाँ दोस्तों, 1996 के अंतर्गत पहली बार बैंकों को इंटरनेट से जोड़ने का काम किया गया था। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22 के तरफ। दोस्तों यहाँ पर निम्नलिखित में से पोस्ट इन्फो ऐप किस विभाग से संबंधित है, ऐसा प्रश्न पूछा गया। जी हाँ दोस्तों, पोस्ट इन्फो ऐप जो है वो किस विभाग से रिलेटेड है? पोस्ट ऑफिस विभाग या फिर रेलवे डिपार्टमेंट या फिर इंटरनेट या फिर बैंकिंग। तो दोस्तों राइट आंसर इसका हो जाएगा option A, post office department. जी हाँ दोस्तों, पोस्ट ऑफिस में आपको पोस्ट इन्फो नाम का एक ऐप मिल जाता है जहां पर पोस्ट ऑफिस से रिलेटेड बहुत सारी फैसिलिटीज आपको देखने को मिल जाती है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों अगला जो प्रश्न है वो है लिनक्स ओएस में फोल्डर या फाइल का नाम बदलने के लिए किस कमांड का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, मूव, कॉपी, सीडी या फिर एमवी कमांड। तो दोस्तों यहाँ पर 23 का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी एमवी कमांड। दोस्तों अगर आप फाइल का नाम क्रिएट करना चाहते हैं तो एमवी कमांड का यूज आप लिनक्स के अंतर्गत करेंगे, जबकि अगर आप डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत काम कर रहे हैं तो वहां पर आर ई एन कमांड का यानी कि रीनेम कमांड का आप यूज करते हैं। अब चलिए 24 की तरफ। दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है इंटरनेट क्या है। दोस्तों इंटरनेट के बारे में पूछा गया है कि इंटरनेट क्या है, तो हमने कई बार आपको पढ़ाते समय भी बताया है और अपने पुराने वीडियोस में भी बताया है कि internet is network of network, यानी नेटवर्कों का नेटवर्क होता है। चार ऑप्शन देखते हैं, दिया हुआ है collection of websites, search engine, a set of interconnected network या फिर सॉफ्टवेयर प्रोग्राम। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर जो राइट आंसर होगा 24 का वो हो जाएगा a set of interconnected network. कई सारे नेटवर्कों का जो समूह होता है वही इंटरनेट कहलाता है। जबकि कलेक्शन ऑफ वेबसाइट जो है ये डब्ल्यू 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 यानी वर्ल्ड वाइड वेब को कहा जाता है और इसे सर्न जनेवा के अंतर्गत सबसे पहली बार टिमोथी बर्नर्स ली यानी टिम बर्नर्स ली द्वारा तैयार किया गया था। जबकि सर्च इंजन की बात करें तो दो बातें आप याद रखिएगा, दुनिया का सबसे पहला सर्च इंजन जो है उसे आर्ची के नाम से जाना जाता है और वर्तमान में सबसे फेमस सर्च इंजन गूगल है जिसे लैरी पेज और सेर्गेई ब्रिन के द्वारा तैयार किया गया है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 25 के तरफ।
विंडोज़ 10 में विंडोज़ आई शॉर्टकट की से क्या होता है? जी हाँ दोस्तों, अगर आप कीबोर्ड में विंडो आई बटन विंडो 10 के अंतर्गत प्रेस करेंगे तो क्या होगा? फाइल एक्सप्लोरर, रीस्टार्ट, ब्राउजर या फिर सेटिंग। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी सेटिंग। दोस्तों अगर आप विंडो बटन के साथ आई बटन विंडो 10 में प्रेस करेंगे तो आपको वहां पर ब्राउजर के, ब्राउजर का ना होकर के सेटिंग का आपको डायलॉग बॉक्स देखने को मिल जाएगा, जहां से आप अपने कंप्यूटर की सेटिंग कर सकते हैं। जबकि रीस्टार्ट के लिए आप कंट्रोल अल्ट और डेल बटन का यूज करते हैं और फाइल एक्सप्लोरर का शॉर्टकट विंडो बटन के साथ ई बटन होता है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर 26 नंबर का क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में वर्ड काउंट ऑप्शन किस मेन्यू के अंतर्गत आता है? जी हाँ दोस्तों, अगर शब्दों को काउंट करना होगा राइटर में तो कौन सा मेन्यू आप यूज करने वाले हैं? तो दोस्तों यहाँ पर एडिट, व्यू, टूल्स या फिर इंसर्ट मेन्यू दिया हुआ है। तो दोस्तों आपको बता दें कि टूल्स मेन्यू के अंतर्गत ऐसे सभी काम जैसे स्पेलिंग वगैरह की चेकिंग करनी हुई या फिर वर्ड को काउंट करना हुआ, तो ये सारा का सारा काम आप टूल्स मेन्यू के अंतर्गत आसानी के साथ कर सकते हैं। तो राइट आंसर यहाँ पर टूल्स मेन्यू हो जाएगा। टूल्स मेन्यू के अंतर्गत एक और ऑप्शन बहुत बार पूछा जाता है जिसका नाम है मेल मर्ज। जी हाँ दोस्तों, मेल मर्ज के अंतर्गत जो आपको काम करने होते हैं उसके लिए भी आपको टूल्स मेन्यू के अंतर्गत आकर के और यूज करना होता है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ। मोबाइल ट्रैकिंग के लिए किस नंबर का उपयोग किया जाता है? जी हाँ दोस्तों, अगर मोबाइल को ट्रैक करना हो तो कौन सा नंबर आप यूज करेंगे? मोबाइल का नंबर या IMEI number या फिर सिम का नंबर या मैक का एड्रेस। तो दो, दोस्तों आपको बता दें कि मोबाइल को अगर ट्रैक करना होगा तो आपको यहाँ पर M I sorry I M E I number जो है यहाँ पर यूज करना होगा, जो कि मोबाइल को ट्रैक करने में आपकी हेल्प करेगा। दोस्तों यहाँ पर international mobile equipment identity IMEI number का पूरा नाम है, जबकि सिम का पूरा नाम होता है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। तो दोस्तों यहाँ पर पूरा नाम भी अक्सर करके पूछा जाता है, तो इन्हें भी आप लिख लीजिएगा और आसानी से याद कर लीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर 27 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 28, एंटीवायरस किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन में दिया हुआ है utility software, application software, virus remove remove software या मेलवेयर। दोस्तों आपको बता दें कि एंटीवायरस जो है वह यूटिलिटी सॉफ्टवेयर की कैटेगरी में आता है। वह सॉफ्टवेयर जो एप्लीकेशन एंड सिस्टम सॉफ्टवेयर की हेल्प करते हैं उन्हें हम यूटिलिटी सॉफ्टवेयर कहते हैं और उसके अंतर्गत आपको एंटीवायरस देखने को मिल जाता है। दोस्तों एंटीवायरस जो है किसी भी वायरस को डिटेक्ट करके और रिमूव करने में हमारी हेल्प करता है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
दोस्तों यहाँ पर अगला जो प्रश्न है वो बहुत ही खास प्रश्न है, निम्नलिखित में से डीमेट का क्या अर्थ है? जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर डीमेट की बात की गई है। ऑप्शन दिया हुआ है ऐसा खाता जहाँ शेयर रख सकते हैं, या बचत खाता, या व्यापारियों के लिए खाता, या फिर चालू खाता। तो दोस्तों 29 का जो राइट आंसर होगा वह हो जाएगा ऑप्शन ए, ऐसा खाता जहां शेयर रख सकते हैं उसे डीमेट कहा जाता है। इसके अलावा जो और तीन ऑप्शन दिए गए हैं, बचत खाता को हम सेविंग अकाउंट के नाम से जानते हैं, जबकि व्यापारियों के लिए जो खाता खोला जाता है उसे करंट अकाउंट यानी कि चालू खाता कहा जाता है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर जियो के फाउंडर कौन है यह पूछा गया है। जी हाँ दोस्तों, जियो जो कि आईएसपी है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है, इसके फाउंडर कौन है? ऑप्शन में यहाँ पर दिया हुआ है मुकेश अंबानी, ईशा अंबानी, आकाश अंबानी या अनंत अंबानी। तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए, मुकेश अंबानी। दोस्तों जब से जियो कंपनी जो है आईएसपी यानी कि इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर या टेलीकॉम के सेक्टर में आई है, तब से टेलीकॉम सेक्टर में बहुत ही ज़्यादा कंपटीशन बढ़ गया है और आप हो सकता है कि ज़रूर कभी ना कभी जियो के फ़ोन या जियो का सिम यूज़ किए होंगे। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर बहुत ही खास प्रश्न है, एम कवच ऐप किससे संबंधित है? जी हाँ दोस्तों, एम कवच ऐप जो है वो किससे रिलेटेड है? नेटवर्क सिक्योरिटी से, मोबाइल सिक्योरिटी से, कंप्यूटर सिक्योरिटी से या फिर ऑल ऑफ एबव। तो दोस्तों आपको बता दें कि एम कवच जो है यहाँ पर मोबाइल कवच है, यानी कि मोबाइल सिक्योरिटी से रिलेटेड यह ऐप है जो कि मोबाइल में होने वाली समस्त गतिविधियों का देखरेख करती है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मोबाइल सिक्योरिटी। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, 32, यदि कोई कंप्यूटर हैक हो जाता है तो वह निम्न में से किस प्रकार का विषय है? गोपनीयता का, सुरक्षा का, विश्वास का या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपको बता दें यह सुरक्षा से संबंधित हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका कंप्यूटर हैक हो चुका है तो यानी कि सुरक्षा जो है यानी कि सिक्योरिटी आपकी बहुत अच्छी नहीं रही है, इस वजह से ऐसा हुआ है। तो ये गोपनीयता और विश्वास से रिलेटेड नहीं, यह सुरक्षा से संबंधित विषय हो जाएगा। तो क्वेश्चन 32 का बी राइट आंसर होगा। अब चलिए 33 के तरफ, फेसबुक पर कितने प्रकार के रिएक्शन होते हैं? जी हाँ दोस्तों, फेसबुक पर जब आप कोई पोस्ट देखते हैं तो ज़रूर आपने कभी लाइक किया होगा, तो लाइक के दौरान आप देखते हैं कि कई सारे और भी रिएक्शन आपको दिखाई देते हैं और यहाँ पूछा गया है कि कुल कितने टाइप्स के रिएक्शन देखने को मिलते हैं। तो राइट आंसर यहाँ पर 2, 3, 4 और 7 में हो जाएगा ऑप्शन डी 7। यहाँ दोस्तों 7 टाइप का रिएक्शन आपको देखने को फेसबुक के अंतर्गत मिल जाता है। फेसबुक की कुछ खास बातें पूछ लें तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। फेसबुक के फाउंडर का नाम वो है मार्क जुकरबर्ग। इसके अलावा फेसबुक पर आप अधिकतम 5000 मित्रों को जोड़ सकते हैं एक आईडी से, और फेसबुक पर अगर आप आईडी बनाना चाहते हैं तो आपको तेरह वर्ष की आयु प्राप्त कर लेनी होगी, यानी कि आप तेरह साल के होंगे तभी आप फेसबुक पर अपना नया अकाउंट बना सकते हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर बैंक में चेक एंड ड्राफ्ट में किसका प्रयोग किया जाता है? चेक एंड ड्राफ्ट को अगर रीड एंड राइट करना होता है तो किसका यूज करते हैं? दोस्तों यहाँ पर चार नाम दिए गए हैं, O M R, B C R, O C R या एम आई सी आर। तो दोस्तों आपको बता दें बैंक के अंतर्गत चेक अथवा ड्राफ्ट को पढ़ने के लिए यूज किए जाने वाले डिवाइस का नाम है एम आई सी आर। दोस्तों सबसे पहले तो हम इन चारों ऑप्शनों के फुल फॉर्म के बारे में डिस्कस करेंगे क्योंकि वह भी अक्सर करके पूछे जाते हैं। ओ एम आर का पूरा नाम है ऑप्टिकल मार्क रीडर, जो किसी भी पेज पर जो एक विशेष सिंबल बने होते हैं ओ एम आर शीट पर जो हम लोग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को फिल करते समय जो गोले बनाते हैं उनको पढ़ने के लिए ओ एम आर का यानी ऑप्टिकल मार्क रीडर का यूज़ किया जाता है। ठीक उसी तरह से किसी प्रोडक्ट पर जो लाइनिंग के थ्रू कोड बने होते हैं उन्हें हम बी सी आर के थ्रू यानी बार कोड रीडर के थ्रू पढ़ने का काम करते हैं, जबकि किसी ऑप्टिकल कैरेक्टर को पढ़ने के लिए ओ सी आर का यूज़ किया जाता है। इसका पूरा नाम है ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। तो दोस्तों यहाँ पर 34 नंबर के राइट आंसर हो जाएंगे M I C R, magnetic ink character reader. अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर 35 नंबर का प्रश्न बहुत ही खास है, बड़ा इजी भी है और बड़ा इंपॉर्टेंट भी है। वाईफाई का पूरा नाम क्या है? जी हाँ दोस्तों, वाईफाई का पूरा नाम पूछा गया है। पहला यहाँ पर ऑप्शन है वायर्ड फिडेलिटी या फिर वार्म फेवर, यहाँ पर इसके अलावा वायरलेस फिडेलिटी या वायर्ड फायर। तो दोस्तों आपको यहाँ पर बता दें कि राइट आंसर हो जाएगा वायरलेस फिडेलिटी। दोस्तों 35 नंबर का जो प्रश्न होगा इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, वायरलेस फिडेलिटी। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर 36 नंबर का जो क्वेश्चन है वो है, हैकर एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो आपकी अनुमति के बिना आपके कंप्यूटर तक पहुंच सकता है। तो दोस्तों आपको बताना है कि यह सेंटेंस ट्रू है अथवा फॉल्स है। तो मेरे हिसाब से यह प्रश्न यानी कि यह सेंटेंस जो है वह है फॉल्स। हैकर जो है वो कोई सॉफ्टवेयर नहीं होता है, जो पर्सन हैक करता है उसे हैकर कहा जाता है। यानी हैकर जो है एक ह्यूमन होता है, एक मनुष्य होता है जो कि आपकी अनुमति के बिना आपके कंप्यूटर तक पहुंच जाता है, यह कोई सॉफ्टवेयर नहीं है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर ली 802.5 क्या है ऐसा पूछा गया है। ली 802.5 क्या है? तो 37 नंबर के प्रश्न में चार ऑप्शन दिए हुए हैं, token bus, ethernet, token ring या नॉन ऑफ these. तो आपको बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, टोकन रिंग। दोस्तों टोकन रिंग जो है यह जो है ली 802.5 से रिलेटेड है, तो यह टोकन रिंग के नाम से भी जाना जाता है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों 38 नंबर का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा चार्ट लिब्रे ऑफिस कैल्क में मौजूद होता है? दोस्तों यहाँ पर इन चारों ऑप्शनों में से आपको पहचानना है कि कौन सा चार्ट आपको कैल्क में देखने को मिलता है। दोस्तों पहला जो ऑप्शन है वो है बबल, दूसरा सर्कल, तीसरा बलून्स या चौथा जो है वो हॉलो है। तो यहाँ पर जो है आपको बताना है कि कौन सा चार्ट जो है वो कैल्क के अंतर्गत मौजूद होता है। तो 38 का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा option A bubble. Bubble chart आपको देखने को मिलता है, जबकि ये तीनों चार्ट जो है आपको कैल्क के अंतर्गत देखने को नहीं मिलते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर एक प्रश्न पूछा गया है, 3.5 इंच की एक फ्लॉपी डिस्क की क्षमता कितनी होती है? यहाँ पर फ्लॉपी डिस्क की बात हो रही है कि उसकी क्षमता यानी कैपेसिटी कितनी होती है, जो कि 3.5 इंच का होता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा 1.44 MB। जो ये 3.5 इंच की फ्लॉपी होती है उसमें आप 1.44 MB तक का डेटा स्टोर कर सकते हैं। कुछ फ्लॉपी डिस्क की बात करें तो फ्लॉपी डिस्क बहुत ही फ्लेक्सिबल होता है, इसीलिए इसे फ्लॉपी डिस्क कहा जाता है। और ये दो साइज में आपको मार्केट में मिल जाता है, जिसकी अधिकतम स्टोरेज कैपेसिटी 1.44 MB होती है। फ्लॉपी डिस्क में जहां पर डेटा स्टोर होता है उसे सेक्टर कहा जाता है और इसमें कुल 80 यानी कि 80 डाटा ट्रैक होते हैं और एक सेक्टर के अंतर्गत 64 कैरेक्टर को आप आसानी के साथ सेव करके रख सकते हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर बूटस्ट्रैप्स का उपयोग किसके लिए किया जाता है, यह प्रश्न पूछा गया है। बूटस्ट्रैप्स का यूज किसके लिए किया जाता है? ऑप्शन है वेब एप्लीकेशंस या lot internet of things, big data या फिर डेटा। तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए वेब एप्लीकेशंस। दोस्तों वेब एप्लीकेशंस के लिए आपको बूटस्ट्रैप्स का यूज करना होता है, जिससे कि आप आसानी के साथ फाइलों की अलग-अलग कैटेगरी बना सकें। अक्सर करके आईओटी का पूरा नाम पूछा जाता है, जिसको कि इंटरनेट ऑफ थिंग्स के नाम से जाना जाता है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर जो 41 नंबर का क्वेश्चन है वो है निम्नलिखित में से कौन एक लूप बैक आईपी एड्रेस है। दोस्तों यहाँ पर लूप बैक आईपी एड्रेस की बात हो रही है कि कौन सा इन चारों एड्रेसों में लूप बैक आईपी एड्रेस है। तो दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल हम राइट आंसर आपको बता दें कि इसका राइट आंसर हो जाएगा 127.0.0.1। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा लूप बैक आईपी एड्रेस। दोस्तों यहाँ पर कुछ और खास बात हम लोग आईपी एड्रेस के बारे में जान लें तो आईपी का पूरा नाम है इंटरनेट प्रोटोकॉल और यह जो है चार अलग-अलग लेयर में बटा होता है। दोस्तों आईपी एड्रेस में 0 से लेकर के 255 तक के डिजिट्स देखने को आपको मिल जाते हैं और ये सभी डॉट के थ्रू अलग होते हैं। यहाँ पर प्रत्येक नंबरों के ग्रुप को ऑक्टेट के नाम से जाना जाता है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर 42 नंबर का जो क्वेश्चन है वो है निम्नलिखित में से यूएसएसडी किसके द्वारा लॉन्च किया गया है। दोस्तों यहाँ पर यूएसएसडी की बात हो रही है कि किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, आरबीआई, एसबीआई, बीओबी यानी बैंक ऑफ बड़ौदा या UBI Union Bank of India. दोस्तों आपको बता दें कि यूएसएसडी जो है सबसे पहली बार यूएसएसडी को लॉन्च करने का काम किया है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया यानी कि यूबीआई ने। तो यूबीआई द्वारा यूएसएसडी को लॉन्च किया गया। यूएसएसडी की बात करें तो इसका पूरा नाम है unstructured supplementary service data. RBI का पूरा नाम है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और एसबीआई को कहते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो ये सारे फुल फॉर्म भी आप अपने नोटबुक पर लिखते चलिएगा क्योंकि अक्सर करके इन सभी के फुल फॉर्म भी परीक्षाओं में बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं। यूएसएसडी का पूरा नाम एक बार फिर आपको बता दें, अनस्ट्रक्चर सप्लीमेंट्री सर्विस डाटा इसे कहा जाता है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 43, निम्न में से कौन सा लोकल एरिया नेटवर्क प्रोटोकॉल व्यापक रूप से इस्तेमाल किया जाता है? जी हाँ दोस्तों, 43 का जो राइट आंसर होगा यहाँ token ring, token bus, ethernet और नॉन ऑफ एबव में ईथरनेट। जी हाँ दोस्तों, ईथरनेट जो है यह लोकल एरिया नेटवर्क प्रोटोकॉल के अंतर्गत सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर 44 नंबर का जो क्वेश्चन है वो है निम्न में से कौन सा एक रोबोट से संबंधित है। यहाँ पर देखेंगे आप तो बहुत यहाँ पर रोबोट से रिलेटेड प्रश्न जो है पूछा गया है, जो कि ऑप्शन में दिया हुआ है मल्टी फंक्शनल मैनिपुलेटर या फिर प्रोग्रामेबल या ए एंड बी बोथ या नॉन ऑफ दीज. तो दोस्तों यहाँ आपको बता दें कि इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ए एंड बी बोथ। दोस्तों एक हम हिंट आपको बताएं कि अक्सर करके परीक्षाओं में जो ए एंड बी बोथ या ऑल ऑफ एबव इस तरह के ऑप्शंस होते हैं तो उनके सही होने के ज़्यादातर चांसेस होते हैं। अगर आप उसके बारे में बिल्कुल कुछ नहीं जानते हैं तो आप ए एंड बी बोथ इस टाइप का अगर आंसर आपको दिख रहा है या ऑल ऑफ एबव दिख रहा है तो आप इनको अगर आप टिक करते हैं तो ज़्यादातर चांस बनते हैं कि आपका वह प्रश्न जो है वो सही हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जियोग्राफिकल एरिया में किस नेटवर्क का उपयोग किया जाता है? जी हाँ दोस्तों, सबसे बड़े जियोग्राफिकल एरिया के अंतर्गत कौन सा नेटवर्क यूज किया जाता है? दोस्तों यहाँ पर चार नाम दिए हैं, L A N, M A N, W A N या फिर पी ए एन, यानी कि लैन, मैन, वैन और पैन। तो दोस्तों आपको बता दें कि बड़े जियोग्राफिकल एरिया के लिए वैन का यानी कि वाइड एरिया नेटवर्क का यूज किया जाता है। इनका पूरा नाम भी अक्सर पूछा जाता है, तो लोकल एरिया नेटवर्क लैन का पूरा नाम है, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क मैन का, वैन का पूरा नाम है वाइड एरिया नेटवर्क और पैन का पूरा नाम है पर्सनल एरिया नेटवर्क। तो दोस्तों इनके पूरे नाम भी आप याद रखिएगा क्योंकि हो सकता है कि आपसे यह भी पूछा जाए। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। लिब्रे ऑफिस 4.0.3 में कितनी भाषाएं समर्थक हैं, यानी कितनी भाषाओं को यह सपोर्ट करता है? 75, 70, 80 या फिर 40। तो क्वेश्चन नंबर 46 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पर डी, यानी कि 40 लैंग्वेजेस को वह सपोर्ट करने का काम करता है। तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर डी हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर निम्नलिखित में से किस में बहुत ज़्यादा कमांड पाई जाती है? ऐसा प्रश्न पूछा गया कि सबसे ज़्यादा कमांड किस में पाया जाता है? ड्राइंग टूल बार पर, फॉर्मेटिंग टूल बार पर, स्टैंडर्ड टूल बार पर या फिर मेन्यू बार पर। तो दोस्तों बता दें कि सबसे ज़्यादा कमांड अगर कहीं पाया जाता है तो वो है मेन्यू बार। मेन्यू बार के अंतर्गत आपको हर तरह के कमांड देखने को मिलते हैं, जबकि ड्राइंग, फॉर्मेटिंग और स्टैंडर्ड टूल बार पर कुछ गिने चुने कमांड्स जो है आपको देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर 47 का राइट आंसर मेन्यू बार हो जाएगा। दोस्तों अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस कमांड का प्रयोग लिनक्स में कैलेंडर खोलने के लिए किया जाता है? जी हाँ दोस्तों, अगर लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत आप कैलेंडर ओपन करके देखना चाहते हैं तो कौन सा कमांड आप यूज करेंगे? मंथ, कैलेंडर, डेट या फिर काल। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर कैलेंडर ओपन करने के लिए आपको काल कमांड का यूज करना पड़ेगा, यानी C A double L command का यूज करके और आप लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत आसानी के साथ कैलेंडर को ओपन करके देख सकते हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर 49 नंबर का जो क्वेश्चन है वो है, सर्वप्रथम किस वर्ष में क्यू आर कोड का, को बनाया गया था? जी हाँ दोस्तों, क्यू आर कोड जो है इसको सबसे पहले बार किस सन में बनाया गया था? 1992, 1994, 1996 या फिर 1998। तो दोस्तों 49 का जो राइट आंसर है वो है 1994। उन्नीस सौ चौरानवे में सबसे पहली बार क्यू आर कोड को बनाया गया था और इसे जापान के एक व्हीकल कंपनी द्वारा बनाया गया था। क्यू आर की बात करें तो क्यू आर में कुल कोड की संख्या 7000 से भी ज़्यादा होती है, यानी कि 7000 डिजिट से भी ज़्यादा यहाँ पर कोड होते हैं। और क्यूआर का पूरा नाम है क्विक रिस्पॉन्स कोड। जी हाँ दोस्तों, इसे क्विक रिस्पॉन्स कोड के नाम से जाना जाता है। दोस्तों आपको एक खास बात बता दें कि इसमें आपको नंबर, अल्फ़ाबेट, अल्फान्यूमेरिक कैरेक्टर और कांजी, ये चार चीज़ें देखने को मिलती है। कांजी जो है यह चाइना का एक विशेष आ, कह सकते हैं कि लिपि है, वर्णमाला है, जो कि स्पेशली क्यूआर के अंतर्गत जापान में यूज़ किया गया था। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 50। किस कमांड का इस्तेमाल डायरेक्टरी को ओपन करने के लिए किया जाता है? दोस्तों यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हैं, M K D I R, M D I R, C D या पी डब्ल्यू डी। तो दोस्तों आपको बता दें कि जो डायरेक्टरी को ओपन करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं कमांड, उसका नाम है सीडी कमांड, जिसे चेंज डायरेक्टरी के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों सीडी कमांड का यूज करके और डायरेक्टरी को ओपन करने का काम करते हैं, जबकि mkdir command जो है नई डायरेक्टरी को बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। दोस्तों डायरेक्टरी को फोल्डर के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों अगर आपने इस 50 वीडियो तक यह वीडियो देख रखा है तो इसके लिए एक लाइक तो कर दीजिए ताकि हमको पता चले कि कितने लोगों ने 50 तक के वीडियोस को आसानी से देख लिया है। अब हम लोग 50 के आगे यानी 51 से लेकर के और 100 तक के पार्ट में चलेंगे। दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखिएगा तो आपको बहुत सारे प्रश्न जो है बहुत अच्छे से तैयार हो जाएंगे और वीडियो के लास्ट तक जाते जाते आपको 500 से भी ज़्यादा प्रश्न तैयार हो जाएंगे। इसके अलावा वीडियो के लास्ट में हम आपको अपने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ट्रिपल सी के प्लेलिस्ट को और साथ ही साथ लाइनर के प्लेलिस्ट को हम दे देंगे, आप उन पर भी क्लिक करके और हमारे पहले के अपलोडेड सारे वीडियोस जो है आसानी से देख सकते हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर कैल्क में एक कॉलम को चुनने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? जी हाँ दोस्तों, अगर एक कॉलम को आपको सेलेक्ट करना है तो कौन सा शॉर्टकट आप यूज करेंगे? तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कंट्रोल के साथ स्पेस बटन। जी हाँ दोस्तों, अगर आप कंट्रोल के साथ स्पेस बटन यूज करेंगे तो आप आसानी के साथ एक कॉलम को पूरी तरह से सेलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि कॉलम्स जो होते हैं वो वर्टिकल होते हैं, जबकि रो जो होते हैं वो हॉरिजॉन्टल होते हैं और इन दोनों के मिलने के बाद ही छोटे-छोटे बॉक्स क्रिएट होते हैं जिन्हें कि सेल के नाम से जाना जाता है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कौन सी हैकिंग में आपको नौकरी प्रदान की जा सकती है? जी हाँ दोस्तों, आप कौन सी हैकिंग करेंगे तो आपको यहाँ पर नौकरी भी मिल सकती है। पहला जो ऑप्शन है वो है इथिकल हैकिंग या cyber hacking, red hat hacking या फिर नॉन ऑफ these. तो दोस्तों आपको बता दें कि इथिकल हैकिंग अगर आप करते हैं तो आपको उससे रिलेटेड नौकरी भी प्रदान की जाएगी, क्योंकि यह लीगल हैकिंग होता है, जबकि साइबर हैकिंग और रेड हैट हैकिंग जो होता है यह क्रिमिनल की कैटेगरी में आपको लेके चला जाता है और जो भी व्यक्ति हैकिंग का काम करता है उसे हैकर कहा जाता है। इसके लिए पूरे के पूरे वर्ल्ड में साइबर क्राइम के कैटेगरी में इन हैकिंग्स को रखा जाता है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पर एमएमआईडी में कितनी संख्याएं होती हैं? दोस्तों सबसे पहला प्रश्न भी हमारा एमएमआईडी का पूरा नाम ही था और यहाँ पर पूछा गया है कि एमएमआईडी में कितनी संख्याएं होती है। ऑप्शन दिया गया है 2, 4, 6 या फिर 7। तो 53 का यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 7। दोस्तों यहाँ पर 7 जो है यह बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा, तो यहाँ पर ऑप्शन डी को आप टिक कर लीजिएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर ई स्कैन किससे संबंधित है, यह प्रश्न पूछा गया है। ई स्कैन किससे संबंधित है? विंडोज, एंड्रॉयड, यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट या फिर एंटीवायरस। तो दोस्तों 54 का जो राइट आंसर होगा ई स्कैन, इसे हम इलेक्ट्रॉनिक स्कैन कहते हैं, जो कि एंटीवायरस एप्लीकेशंस के द्वारा किया जाता है। तो यह जो है एंटीवायरस से संबंधित है। इसके थ्रू हम स्कैन करके अपने डिवाइस को और आसानी के साथ ये पता करते हैं कि कौन सा बग या कौन सी परेशानी जो है हमारे कंप्यूटर सिस्टम में है और एंटीवायरस उन्हें रिमूव करने का भी काम करता है। दोस्तों ई स्कैन बहुत बार पूछा जा चुका है, तो इसे याद रखिएगा, ये एंटीवायरस से संबंधित है और एंटीवायरस एक तरह का यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 55। दोस्तों किसी फोटो को सेलेक्ट करने पर कितने पॉइंट्स दिखाई देते हैं? जी हाँ दोस्तों, अगर हम कोई भी फोटो सेलेक्ट करते हैं किसी भी प्रोग्राम में तो आपको कितने पॉइंट्स यानी कि कॉर्नर शो होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है 6, 4, 8 या फिर 10। तो आपको बता दें कि राइट आंसर इसका हो जाएगा 8। जी हाँ दोस्तों, 8 पॉइंट आपको शो होते हैं, जबकि आपको टॉप पर एक सर्कल नुमा बना होता है जिससे कि आप फोटो को मनचाहे एंगल पर रोटेट भी करा सकते हैं। तो पॉइंट्स की संख्या कुल टोटल होती है 8। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से कौन सा फॉन्ट स्टाइल नहीं है? जी हाँ दोस्तों, फॉन्ट का स्टाइल कौन सा नहीं है? बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन या फिर सिंपल। तो दोस्तों बता दें कि यहाँ राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सिंपल। सिंपल जो है वह किसी भी प्रकार का फॉन्ट स्टाइल नहीं होता है, जबकि बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन ये तीनों होते हैं। इनके शॉर्टकट के बारे में हम डिस्कस करें तो बोल्ड का होता है कंट्रोल बी, इटैलिक का होता है कंट्रोल आई और अंडरलाइन का होता है कंट्रोल you. यानी कंट्रोल के साथ अगर इनके फर्स्ट कैरेक्टर को हम टाइप करें तो आप बोल्ड, इटैलिक और अंडरलाइन आसानी से कर सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर 57 नंबर का क्वेश्चन है, फ्यूचर स्किल्स पोर्टल निम्न में से किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? जी हाँ दोस्तों, फ्यूचर स्किल जो पोर्टल है उसको सबसे पहली बार किसने लॉन्च किया था? विप्रो कंपनी ने, एचसीएल ने या नैस्कॉम ने या फिर नाइलेट ने? तो दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, नैस्कॉम ने। दोस्तों नैस्कॉम ने ही सबसे पहली बार यहाँ पर फ्यूचर स्किल पोर्टल को लॉन्च करने का काम किया था, जबकि इंडिया का यहाँ पर सबसे बड़ा ब्रांड अगर कोई है तो वो है विप्रो कंपनी, जो कि IT sector के अंतर्गत बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है और आपका ट्रिपल सी वर्तमान में नाइलेट संस्था द्वारा कराया जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर 58 नंबर का जो क्वेश्चन है वो है, निम्न में से किस मेन्यू में विजार्ड ऑप्शन होता है? दोस्तों आपको विजार्ड ऑप्शन आपको कैल्क के अंतर्गत या फिर आपको राइटर के अंतर्गत देखने को मिल जाता है और पूछा गया कि ये किस मेन्यू में होता है। ऑप्शन है file menu, edit menu, format menu या फिर व्यू मेन्यू। तो दोस्तों आपको बता दें कि विजार्ड नाम का जो ऑप्शन है यह आपको फाइल मेन्यू के अंतर्गत देखने को मिल जाता है।
अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर जो 59 नंबर का क्वेश्चन है वो है कौन सा उपकरण डिजिटल सिग्नल को एनालॉग एनालॉग सिग्नल में चेंज करने का काम करता है। तो दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है कौन सा उपकरण यानी कि डिवाइस डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में परिवर्तित करता है। तो 59 का यहाँ पर राइट आंसर जो होगा वो हो जाएगा डीएसी। जी हाँ दोस्तों, डीएसी जो उपकरण है यह जो है डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में चेंज करने का काम करता है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है आईपी हेडर की अधिकतम लंबाई कितनी होती है। जी हाँ दोस्तों, आईपी हेडर जो होता है उसकी मैक्सिमम जो लंबाई होगी वह कितनी होगी। ऑप्शन में है 20 बाइट्स, 20 बीट्स, 24 बाइट्स या 24 बीट्स। तो दोस्तों 60 नंबर के क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा 24 बीट्स। दोस्तों बीट और बाइट के बारे में हम थोड़ा डिस्कस करें तो बीट का पूरा नाम बाइनरी डिजिट होता है और जब 8 बीट यानी कि 8 बीट मिलते हैं तो एक बाइट बनता है। बाइट के बाद फिर 1024 बाइट मिलकर के एक किलो बाइट बनाने का काम करते हैं। तो ये सब मेमोरी के मेजरमेंट हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा लाइट पेन से संबंधित है। ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है mechanical input device, electronic input device, optical input device या फिर यहाँ पर ऑप्टिकल आउटपुट डिवाइस। तो दोस्तों आपको बता दें कि 61 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option C, optical input device. Optical input device जो है यह लाइट पेन से संबंधित है और लाइट पेन जो है इसे इलेक्ट्रॉनिक पेन के नाम से भी जाना जाता है, जो कि डिजिटल बोर्ड पर टच करा करके और किसी भी तरह के टेक्स्ट को लिखने का काम या कोई ड्राइंग वगैरह क्रिएट करने का काम आप आसानी से कर सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 62। इनमें से कौन सेकेंडरी मेमोरी है? जी हाँ दोस्तों, सेकेंडरी मेमोरी की बात हो रही है कि कौन सा इनमें से नीचे जो नाम दिए हुए हैं कौन सा सेकेंडरी मेमोरी है। ऑप्शन में दिया हुआ है EP ROM, S RAM, HDD या फिर यहाँ पर जो दिया हुआ है वो है ऑल ऑफ दीज. तो दोस्तों बता दें कि यहाँ पर सेकेंडरी मेमोरी के अंतर्गत आ जाता है एचडीडी, जिसे हार्ड डिस्क ड्राइव के नाम से जाना जाता है। तो एचडीडी जो है यह एक प्रकार का सेकेंडरी मेमोरी है, जबकि ईपी रोम को erasable programmable read only memory कहा जाता है, जबकि एस रैम को स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी कहते हैं। दोस्तों एस रैम जो होता है वह रैम का एक भाग होता है, जबकि ईपी रोम जो है वो रोम का भाग है। और ईपी रोम की खासियत आपको बता दें, इसमें से डेटा इरेज करने के लिए आपको अल्ट्रावायलेट रे की जरूरत पड़ती है, यानी पराबैंगनी किरणों के द्वारा आप इसमें से डेटा को इरेज करने का काम कर सकते हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
दोस्तों यहाँ पर 63 नंबर का प्रश्न है, कौन एक बिंदु या अन्य प्रतीक है जो एक पैराग्राफ की शुरुआत में स्थित है, क्या कहलाता है? जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर ऑप्शन में दिया हुआ है लोगो, टारगेट, बुलेट्स या फिर सेल। तो दोस्तों बुलेट जो है एक प्रकार का डॉट होता है, एक सिंबल होता है जो किसी भी पैराग्राफ या लाइन की शुरुआत में होता है, तो उसे हम बुलेट कहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर जो होगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी बुलेट्स। दोस्तों आप चाहें तो बुलेट्स, इनके अलावा आप चाहें तो नंबरिंग का भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हमने चार ऑप्शनों में ए बी सी डी जो है ये सब बुलेट्स के थ्रू ही यूज़ किया है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। डिजी लॉकर यानी कि डिजिटल लॉकर में कितना स्टोरेज होता है, यानी कितना डेटा आप अब इसमें स्टोर करके रख सकते हैं, 100 M B, ten M B, one G B या हंड्रेड जी बी। तो दोस्तों आपको बता दें कि डिजिटल लॉकर के अंतर्गत आप एक जी बी तक का डेटा आसानी से स्टोर करके रख सकते हैं। डिजी लॉकर को डिजिटल लॉकर कहा जाता है, जिस पर अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको आधार कार्ड का होना आवश्यक होगा, तब आप आसानी के साथ डिजिटल लॉकर पर अपना अकाउंट बना सकते हैं और इस पर आप एक जी बी तक के डॉक्यूमेंट्स को आसानी से स्टोर करके रख सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में सबसे छोटा कंप्यूटर कौन सा है? जी हाँ दोस्तों, सबसे छोटा कंप्यूटर यहाँ पर पूछा गया है कौन सा है, तो ऑप्शन में देखिए दिया हुआ है micro computer, mini computer, super computer या फिर मेन फ्रेम कंप्यूटर। तो दोस्तों बता दें सबसे छोटा कंप्यूटर इन चारों में माइक्रो कंप्यूटर है। जी हाँ दोस्तों, माइक्रो कंप्यूटर को पीसी यानी कि पर्सनल कंप्यूटर भी कहा जाता है, जबकि सबसे बड़ा जो कंप्यूटर होता है वो है मेन फ्रेम कंप्यूटर और सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर कहा जाता है सुपर कंप्यूटर को। दोस्तों यहाँ पर सुपर कंप्यूटर के कुछ फैक्ट आपको बता दें तो भारत का जो सबसे पहला सुपर कंप्यूटर है उसे सीडेक नामक की कंपनी ने 1998 के अंतर्गत बनाया था, जिसका नाम था परम 10000। जबकि दुनिया के सबसे पहले सुपर कंप्यूटर को क्रे वन के नाम से जाना जाता है, जिसे क्रे रिसर्च कंपनी ने 1976 के अंदर बनाया था। और अभी वर्तमान की बात की जाए तो वर्तमान में दुनिया का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर है फुगाकू, जिसे जापान के द्वारा 2020 में बनाया गया है। जबकि भारत के वर्तमान के सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर का नाम प्रत्यूष है, जिसे 2018 में तैयार किया गया था। अब चलते हैं नेक्स्ट कंप्यूटर प्रश्न की तरफ। यहाँ पर जो अगला प्रश्न है वो है किस टोपोलॉजी में हब का प्रयोग किया जाता है? जी हाँ दोस्तों, कौन सी टोपोलॉजी में हब का यूज किया जाता है? स्टार, रिंग, बस या फिर मेश। तो दोस्तों आपको बता दें कि 66 का राइट आंसर हो जाएगा स्टार टोपोलॉजी। जी हाँ दोस्तों, स्टार टोपोलॉजी के अंतर्गत हब का यूज किया जाता है और उसी से सभी कंप्यूटर्स को जोड़ने का काम किया जाता है, जबकि रिंग के अंतर्गत कोई भी हब नहीं होता है। बस के अंतर्गत एक मेन वायर होता है और वही सबसे इंपॉर्टेंट होता है, जिसमें कि अलग-अलग नोड्स को जोड़ने का काम किया जाता है। जबकि सबसे महंगे नेटवर्क का नाम यानी टोपोलॉजी का नाम मेश टोपोलॉजी है। इसमें सभी कंप्यूटर सब एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। जबकि सबसे आसान कोई टोपोलॉजी और सबसे सस्ता कोई टोपोलॉजी है तो वो है बस टोपोलॉजी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
दोस्तों टोपोलॉजी के बारे में बता दें तो टोपोलॉजी कुल पांच प्रकार के होते हैं, जिसे कि बस, स्टार, रिंग, ट्री और मेश कहा जाता है। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 67 दिया हुआ है, कैल्क में सेल की डिफ़ॉल्ट हाइट कितनी होती है। दोस्तों यहाँ पर डिफ़ॉल्ट हाइट कैल्क के सेल की पूछी गई है और मैं सीधे आपको आंसर बता दूं, यहाँ पर 0.45 cm यानी सेंटीमीटर जो है यह आपको कैल्क की डिफ़ॉल्ट हाइट मिल जाती है, वो भी सेल की। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 68, यूटीआर का पूरा नाम पूछा गया है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर यूटीआर का पूरा नाम क्या है यह आपसे पूछा गया है। तो दोस्तों यहाँ पर यूटीआर का पूरा नाम जो है वो है यूनिक ट्रांजैक्शन रेफरेंस। तो यहाँ पर 68 नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option A, unique trans transaction reference, यह जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 69 के तरफ। राइटर में फार्मूला बार ओपन करने का शॉर्टकट की क्या है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप फार्मूला बार ओपन करना चाहते हैं तो कौन सा शॉर्टकट आप राइटर के अंतर्गत यूज करेंगे। तो 69 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी F2। जी हाँ दोस्तों, F2 rename का भी शॉर्टकट होता है, लेकिन यहाँ पर राइटर में फार्मूला बार को ओपन करने के लिए भी आप F2 shortcut को यूज करेंगे। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है कैल्क स्प्रेडशीट में सेल को सुरक्षित रखने की सुविधा प्रदान नहीं करता है। यहाँ पर ट्रू एंड फॉल्स से रिलेटेड प्रश्न है। कैल्क स्प्रेडशीट में सेल को सुरक्षित रखने की सुविधा प्रदान नहीं करता है, तो क्या यह सही है अथवा गलत है? तो दोस्तों आपको बता दें कि यह सेंटेंस जो है वो फॉल्स है, क्योंकि कैल्क के स्प्रेडशीट के अंतर्गत हम लोग आसानी से किसी सेल या सेल में लिखे गए इंफॉर्मेशन को सुरक्षित रख सकते हैं। तो यहाँ पर यह सेंटेंस जो है वो फॉल्स हो जाएगा, यानी राइट आंसर बी हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यूनिक्स आधारित वेब सर्वर और विंडो पीसी क्लाइंट एक दूसरे से संपर्क नहीं कर सकते हैं। दोस्तों यह भी जो है ट्रू फॉल्स से रिलेटेड है। यूनिक्स आधारित जो वेब सर्वर हैं और विंडो पीसी क्लाइंट एक दूसरे से संपर्क नहीं कर सकते हैं, तो यह ट्रू है अथवा फॉल्स है। तो दोस्तों आपको बता दें इसका भी राइट आंसर फॉल्स हो जाएगा। ये दोनों के दोनों ही आपस में कनेक्शन कर सकते हैं, यानी कि राइट आंसर जो है वह फॉल्स हो जाएगा। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन 72 पर। जी हाँ दोस्तों, वीआई एडिटर से यह प्रश्न पूछा गया। दोस्तों यहाँ पर अगस्त महीने में बहुत सारे प्रश्न जो है वो वीआई एडिटर से पूछा गया था, तो इसे भी आप लोग ध्यान से देख लिए लेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पर भी आपको एक दो प्रश्न जो है वो वीआई एडिटर से दिया हुआ है और आप भी इससे रिलेटेड और भी ढेर सारे क्वेश्चंस को सर्च कर लीजिएगा। वीआई एडिटर में निम्न में से कौन सी कमांड किसी अन्य फाइल के कंटेंट को रीड करती है? दोस्तों यहाँ पर चार अलग अलग कमांड आपको दिए गए हैं और आपको बताना है कि कौन सा कमांड जो है वो किसी अन्य कंटेंट को भी रीड करने में आपकी हेल्प करता है। तो दोस्तों यहाँ पर 72 नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ई एक्स कमांड। दोस्तों ई एक्स कमांड जो है यहाँ पर जो है बिल्कुल ही राइट आंसर 72 का हो जाएगा। अब चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरी सबसे तेज कार्य कर सकती है? यहाँ पर S RAM, D RAM, S D RAM या पी पी रोम, यह जो है चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि 73 का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा एस रैम। एस रैम का पूरा नाम स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है और यह जो है सबसे फास्टर मेमोरी कही जाती है, जबकि डी रैम को डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी कहा जाता है और यह जो है एस रैम की तुलना में स्लो होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सोशल नेटवर्किंग शब्द का प्रयोग पहली बार कब किया गया था? जी हाँ दोस्तों, सोशल नेटवर्किंग यहाँ बात की जा रही है कि सबसे पहली बार इस शब्द को कब यूज़ किया गया था? 2003, 2000, 1995 या 1997। तो दोस्तों 74 का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी 1997। दोस्तों सबसे पहली बार यहीं पर जो है सोशल नेटवर्किंग शब्द का इस्तेमाल किया गया था। तो दोस्तों सबसे राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब चलते हैं 75 नंबर के क्वेश्चन पे। AEPS के द्वारा निम्न में से क्या नहीं किया जा सकता है? दोस्तों यहाँ पर दिया गया है cash withdrawal, cash deposit, virtual card या बैलेंस इंक्वायरी। तो दोस्तों आपको बता दें कि आप वर्चुअल कार्ड यह एक नहीं होता है, यह कार्य आप नहीं कर सकते हैं। बाकी तीनों के तीनों काम जैसे कि कैश विड्रॉल, कैश डिपॉजिट और बैलेंस इंक्वायरी, ये तीनों का तीनों काम आप AEPS के थ्रू कर सकते हैं। यहाँ पर AEPS का पूरा नाम आपको बता दें तो पूरा नाम इसका हो जाएगा आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम। और आधार कार्ड के थ्रू आप कहीं पर भी मिनी ब्रांच या मेन ब्रांच में जा करके कैश को डिपॉजिट भी कर सकते हैं, विड्रॉल भी कर सकते हैं और अपने खाते का स्टेटमेंट वगैरह और बैलेंस की इंक्वायरी भी आप आसानी से कर सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन 76 है, सबसे ज़्यादा स्टोरेज किसमें मापी जाती है? जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो चारों ऑप्शंस दिए गए हैं इसमें सबसे ज़्यादा स्टोरेज किसमें होता है? सीडी में, डीवीडी में, हार्ड डिस्क में या फिर फ्लॉपी डिस्क में। दोस्तों सबसे ज़्यादा अगर स्टोरेज की बात की जाए तो वो होता है हार्ड डिस्क में, और अगर सबसे कम पूछा गया होता तो राइट आंसर फ्लॉपी हो जाता है। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा हार्ड डिस्क में, सबसे कम फ्लॉपी डिस्क में, जबकि सीडी के अंतर्गत 700 MB का डेटा स्टोर होता है और एक नॉर्मल डीवीडी के अंदर 4.7 GB का डेटा स्टोर करके रखा जा सकता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 77, निर्देशों का वास्तविक निष्पादन निम्न में से किसमें होता है? जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर पूछा गया है कि निर्देशों का वास्तविक निष्पादन अगर करना हो तो वो किसमें होगा? मेमोरी में, मैनुअल प्रिंटर में, ALU में या फिर CU में। तो दोस्तों आपको बता दें कि राइट आंसर यहाँ पर ALU हो जाएगा। ALU यानी कि अर्थमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट, यही जो है डेटा को या निर्देशों को निष्पादन करने का यानी कि प्रोसेस करने का काम करता है। अब चलिए 78 नंबर के प्रश्न पे।
यहाँ पर दिया हुआ है इंसाइक्लोपीडिया के लिए निम्न में से कौन सी वेबसाइट सबसे ज़्यादा फेमस है। जी हाँ दोस्तों, कौन सी वेबसाइट सबसे अच्छी है? तो गूगल, आस्क, विकिपीडिया या फिर याहू। तो दोस्तों बता दें इंसाइक्लोपीडिया के लिए सबसे बेहतर जो वेबसाइट है वो है विकिपीडिया और यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा विकिपीडिया। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 79। यदि हमें किसी टेम्पलेट का उपयोग अन्य स्थान पर करना है तो हम निम्न में से क्या करेंगे? जी हाँ दोस्तों, 79 का यहाँ पर पूछा गया है राइट आंसर आपसे, तो यहाँ पर right answer install, import, add और लोड के अंतर्गत हो जाएगा इंस्टॉल। जी हाँ दोस्तों, आपको सबसे पहले तो उस टेम्पलेट को अपने कंप्यूटर में उस एप्लीकेशन में इंस्टॉल करना होगा और तब जा कर के आप आसानी से उसे किसी अन्य स्थान पर, अन्य लोकेशन पे यूज़ कर सकते हैं। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 80 के तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा सिंगल टास्क ऑपरेटिंग सिस्टम है, यानी कि कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम पे केवल एक ही आप वर्क कर सकते हैं। ऑप्शन में देखिए दिया हुआ है यूबंटू, लिनक्स, एम एस डॉस या फिर विंडोज़। तो दोस्तों बता दें कि एम एस डॉस जो है यह सिंगल यूज़र सिंगल टास्क होता है और यह जो है सिंगल टास्क ऑपरेटिंग सिस्टम कहा जाता है, यानी इस पर एक समय में आप एक ही काम करेंगे, वह भी कमांड आधारित होता है। इसके अलावा यूबंटू, लिनक्स और विंडोज़ जो है ये सब जी you I operating system है जो कि सिंगल यूज़र मल्टी टास्क होते हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दिसंबर 2019 तक ग्राहक के लिए AEPS में कितनी लेन देन शुल्क होती थी, यानी लेन देन करते समय AEPS के थ्रू ग्राहक को कितना रुपया देना पड़ता था दिसंबर 2019 तक। तो दोस्तों यहाँ पर 81 का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा 81 का बी आंसर। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर पंद्रह रुपये पर ट्रांजैक्शन जो है वो AEPS के थ्रू ट्रांजैक्शन करते समय आप दिसंबर 2019 तक देना होता था। तो ये जो है बिल्कुल ऐसे ही प्रश्न पूछा गया था और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पंद्रह रुपये पर ट्रांजैक्शन। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ईमेल सेंड करने के लिए निम्न में से कौन सा प्रोटोकॉल प्रयोग होता है? S M T P, P O P three, I M A P या फिर ऑल। तो 82 का यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए SMTP। जी हाँ दोस्तों, SMTP यानी सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल जो है एक नॉर्मल तरीके का अगर आपको ईमेल भेजना होगा तो आप SMTP का यूज़ करेंगे, जबकि POP का पूरा नाम पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल होता है और यह भी जो है आप ईमेल के ही अंतर्गत प्रयोग करने का काम करते हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है वाईफाई पासवर्ड मिनिमम कितने नंबर तक का हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, वाईफाई का पूरा नाम पीछे हम आपको बता ही चुके हैं, वायरलेस फिडेलिटी होता है और इसका पासवर्ड मिनिमम जो है 8 कैरेक्टर का यानी 8 अक्षर का हो सकता है। तो मिनिमम 8 कैरेक्टर का आपको कम से कम वाईफाई का पासवर्ड रखना होगा। तो 83 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
कौन सा एक डिस्क प्रत्येक फाइल का नाम और सटीक स्थिति रिकॉर्ड करता है? File allocator table, disk controller, boot sector या डिस्क क्लीनअप। तो दोस्तों राइट आंसर 84 का यहाँ पर हो जाएगा option A, file allocation table. यह जो है फाइल की सटीक नाम के साथ उसके रिकॉर्ड को भी सटीक प्लेस पर रखने का काम करता है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 85 के तरफ। एक हाफ बाइट का दूसरा नाम क्या है? बहुत ही खास प्रश्न है, बिल्कुल अलग तरीके से यह प्रश्न पूछा गया था। हाफ बाइट का दूसरा नाम क्या है? तो दोस्तों हाफ बाइट का दूसरा नाम है निबल। दोस्तों जब चार बीट मिलते हैं तो एक निबल बनता है, तो उसे ही हम हाफ बाइट कहेंगे। तो हाफ बाइट का दूसरा नाम हो जाएगा निबल, और बीट को हम बाइनरी डिजिट कहते हैं। आठ बीट मिलने पर एक बाइट होता है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अपने कंप्यूटर को हैकर से बचाने के लिए आपको निम्न में से किसका प्रयोग करना चाहिए? फायरवॉल, स्क्रिप्ट, यूएसबी या फिर वीएलसी। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा फायरवॉल। अगर आप फायरवॉल को हमेशा इनेबल रखते हैं तो आप अपने कंप्यूटर को हैकर से बहुत हद तक बचाने का काम आसानी से कर सकते हैं। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 87 के तरफ। इंटरनेट पर पॉपअप से क्या तात्पर्य होता है? जी हाँ दोस्तों, पॉपअप का क्या मतलब है? इंस्टेंट मैसेजिंग, ऑनलाइन, यहाँ पर एडवर्स ऑनलाइन जो है यहाँ पर ऐड से रिलेटेड होता है, या फिर ब्राउजर से रिलेटेड होता है, या फिर सर्च इंजन से होता है। तो दोस्तों आपको बता दें कि इंटरनेट पर जो पॉपअप्स आपको दिखते हैं वो सब ऑनलाइन ऐड से रिलेटेड होते हैं, और ये सब जो है अलग-अलग तरह के ऐड जो है आपको पॉपअप के तौर पर दिखाने का काम करते हैं। आप चाहें तो पॉपअप को ब्लॉक भी यानी ब्लॉक करने का भी काम आप आसानी के साथ कर सकते हैं। तो यहाँ पर 87 का राइट आंसर बी हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किसके द्वारा कंप्यूटर में समय और दिनांक सुरक्षित रखे जाते हैं? जी हाँ दोस्तों, कंप्यूटर में डेट एंड टाइम को कौन सेफ रखता है? तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर होगा सीमोस। दोस्तों सीमोस के द्वारा जो है आपके कंप्यूटर में डेट एंड टाइम हमेशा सेफ रहते हैं और वही जो है आपको डेट एंड टाइम शो कराने का काम करता है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ, क्वेश्चन नंबर 89। दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है निम्न में से कौन सा ई वॉलेट नहीं है? ई वॉलेट कौन सा नहीं है? पेटीएम, माई पेमेंट, लाइम या फिर साइट साइट्रस। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा माई पेमेंट। माई पेमेंट जो है यह कोई ई वॉलेट वगैरह नहीं है, यह ई वॉलेट के जैसा कुछ भी नहीं होता है। तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब चलेंगे क्वेश्चन नंबर 90 के तरफ। निम्न में से कौन सा भाषा अनुवादक सोर्स कोड को मशीन कोड में बदलने का काम करता है? यानी कि सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में चेंज करने का काम, मशीनरी भाषा में बदलने का काम कौन करता है? दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है कंपाइलर, इंटरप्रेटर, वर्चुअल मशीन या बोथ ए एंड बी। दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी, यानी कंपाइलर और इंटरप्रेटर ये दोनों ही अनुवादक हैं, ट्रांसलेटर हैं, जो कि सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में, मशीनरी कोड में बदलने का काम करते हैं। अब चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 91। दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है निम्न में से पेन ड्राइव का फाइल सिस्टम कौन सा होता है। दोस्तों पेन ड्राइव की बात हो रही है कि पेन ड्राइव में कौन सा फाइल सिस्टम यूज होता है, E X E, N T F S, FAT thirty two या ऑल ऑफ द एबव। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑल ऑफ द एबव. यह जो है तीनों के तीनों एक्सटेंशन या फाइल जो हैं वो पेन ड्राइव के अंतर्गत आसानी से यूज़ किया जाते हैं। ई एक्स ई को हम एग्जीक्यूटेबल फाइल कहते हैं, एन टी एफ एस को हम न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम के नाम से जानते हैं। ये सभी के सभी जो एक्सटेंशंस हैं या फाइल के जो सिस्टम हैं वो सब पेन ड्राइव में आसानी से यूज़ किए जा सकते हैं। पेन ड्राइव को हम यूएसबी थंब ड्राइव के नाम से भी जानते हैं। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन 92 यहाँ पर दिया हुआ है, किस प्रकार की तकनीक मौखिक रूप से इंटरनेट पर किसी से बात करने की सुविधा या अनुमति प्रदान करता है? ई फोन, सोशल नेटवर्क, VoIP या सी टू सी। तो दोस्तों बता दें 92 का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा VoIP। यह जो है आपको इंटरनेट पर बात करने की सुविधा प्रदान करता है, वो भी मौखिक रूप से। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 93 के तरफ। ब्राउजर में किसी पेज को बुकमार्क क्यों किया जाता है? जी हाँ दोस्तों, कोई भी ब्राउजर जैसे Google Chrome, Mozilla Firefox, Apple का सफारी, इन सभी ब्राउजरों में आप किसी भी पेज को बुकमार्क क्यों करते हैं? पेज यहाँ पर बुक पेज के लिए, रिमेंबर पेज के लिए, डिलीट पेज के लिए या ऑल ऑफ दीज. तो आपको बता दें बुकमार्क करने पर वह पेज आपको याद रहता है, यानी रिमेंबर रखने के लिए, याद रखने के लिए उस पेज को हम लोग बुकमार्क लगा लेते हैं ताकि कभी ज़रूरत पड़ने पर हम दोबारा डायरेक्ट उस पेज पर जा सकें। अब चलेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 94 की तरफ। लाइन के अंत में टेक्स्ट जोड़ने के लिए वीआई एडिटर में किस कमांड का उपयोग किया जाता है? जी हाँ दोस्तों, लाइन के अंत में अगर आपको कोई टेक्स्ट ऐड करना होगा वीआई एडिटर के अंतर्गत तो कौन सा कमांड आप यूज करेंगे? तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ए। दोस्तों ऑप्शन ए का जो ए है यही यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए लिख करके आप लाइन के अंत में नया टेक्स्ट वीआई एडिटर में आसानी से ऐड कर सकते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 95 के तरफ। कंट्रोल प्लस एस्केप शॉर्टकट की निम्न में से कौन सा ऑप्शन ओपन करता है? जी हाँ दोस्तों, अगर कंट्रोल एस्केप बटन आप दबाते हैं तो कौन सा ऑप्शन ओपन होगा? Task manager, start menu, control panel या फिर सेटिंग। तो दोस्तों राइट आंसर इसका हो जाएगा स्टार्ट मेन्यू। स्टार्ट मेन्यू जो है आपका ओपन हो जाता है जब आप कंट्रोल के साथ एस्केप बटन यूज करते हैं।
अब चलेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 96 के तरफ। दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है निम्न में से पहला माइक्रो प्रोसेसर कौन सा था। दोस्तों यहाँ पर चार अलग अलग नाम दिए गए हैं और इनमें राइट आंसर हो जाएगा इंटेल फोर थाउजेंड फोर। दोस्तों शुरू में ही हमने वीडियो के बीच में आपको इस प्रश्न के बारे में बताया था, इंटेल जो है वो प्रोसेसर बनाने का काम करती है और इसका जो सबसे पहला प्रोसेसर था वो था 4004, जबकि आईबीएम जो है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन है जो कि कंप्यूटर के सेक्टर में बहुत पुरानी और बहुत फेमस कंपनी है। एबीसी को हम एटनासॉफ बेरी कंप्यूटर के नाम से जानते हैं, जबकि यूनिवैक जो है यह एक प्रकार का कंप्यूटर है जिसे कि जॉन मॉकली और प्रेस्पर एकर्ट ने इनाइक बनाने के बाद बनाया था, जिसे कि यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर के नाम से भी जाना जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 97 के तरफ। निम्न में से कौन सा बिग डेटा का महत्व है? दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है लागत में कमी, नया उत्पाद विकास और स्मार्ट निर्णय लेना, समय में कटौती या फिर उपरोक्त सभी। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। यहाँ पर आप अगर बिग डेटा का यूज़ करते हैं तो यह सभी के सभी काम आप आसानी के साथ कर सकते हैं। इसको समय को भी बचाने का काम करेगा, आपको पैसे की खर्च में भी सेफ रखने का काम करेगा और साथ ही साथ आप नया डिसीजन जो है आप इसकी सहायता से आसानी से ले सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 98 के तरफ। एसएसआई का पूरा नाम क्या है? दोस्तों यहाँ पर 98 का जो राइट आंसर होगा वो होगा सिक्योर सॉकेट्स लेयर। तो दोस्तों हम सीधे इसका आंसर आपको बताते हैं, सिक्योर सॉकेट्स लेयर जो है वो है एसएसआई का पूरा नाम। और अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 99 के तरफ। इंटरनेट पर एक वेबसाइट से दूसरे वेबसाइट पर जाने को क्या कहा जाता है? यानी एक वेबसाइट से आप दूसरे वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो यह क्रिया क्या कहलाएगी? डाउनलोडिंग, सर्फिंग, अपलोडिंग या नॉन ऑफ these. तो दोस्तों बता दें कि यह जो राइट आंसर होगा इसका वो हो जाएगा ऑप्शन बी, सर्फिंग। एक वेबसाइट से जब आप दूसरे वेबसाइट पर जाते हैं तो यह क्रिया जो है वो सर्फिंग के नाम से जाना जाता है। जबकि किसी सर्वर पर अपलोड डेटा को आप अपने कंप्यूटर सिस्टम में जब डाउनलोड सेव रखते हैं तो वही क्रिया डाउनलोड कहलाती है, और कंप्यूटर के डेटा को जब आप सर्वर पर सेव करते हैं तो वह क्रिया अपलोड के नाम से जानी जाती है। और अब चलते हैं हम अपने इस वीडियो के लास्ट प्रश्न पर, जिसका प्रश्न है अल्ट के साथ आप राइट शिफ्ट बटन प्रेस करते हैं तो क्या होता है? तो यहाँ पर जो दोस्तों जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, डिमोट। जी हाँ दोस्तों, अल्ट के साथ जब आप right button shift right shift button use करते हैं तो वह जो है डिमोट करता है, तो डिमोट हो जाता है। और यह जो है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 100 का राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आप यहाँ तक वीडियो देखते हुए पहुँच चुके हैं तो वीडियो को लाइक करिएगा, और अगर आप पहली बार चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन भी आप प्रेस कर लीजिएगा ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे।
आप इसी तरह हमारे चैनल पर बने रहिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि आपके ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड जो है इस वीडियो को देख सकें और अपनी परीक्षा में पास हो सकें। मिलते हैं अगले कुछ खास वीडियो में, तब तक के लिए thank you friends, जय हिंद।